नमस्का दोस्तों स्वागा थे आपका हमारे चनल पीके गुरूजी में आज के अपने इस वीडियो में हम एक मैत का पिष्ण डिसकस करेंगे तो हम यहां जिस पिष्ण की बात करेंगे उसको पहले देख लेते हैं तो प्रस्ण हमारा क्या है प्रस्ण है कि एक बर्ग का बिकर्ण बारह रूट टू मीटर है इसके छेत्रफल और इसके बिकर्ण पर बने बर्ग के छेत्रफल का अनुपात क्या है ठीक है उस प्रस्ण ने हमें दिया है कि एक बर्ग है हमने एक बर्ग बना लिया ठीक है और उसने कहा कि उस बर्ग का जो बिकर्ण है वह है बारह रूड टू बारह रूड टू ठीक है तो जिस बर्ग का यह बिकर्ण है हम माल लेते हैं उसकी बुजा कितनी है ए और उसका बिकर्ण है उसको हमने डी मान लिया, DAY cannot like Department A. डी बराबर, बार हे रूट तू, आगे उसने कहा, इसके छित्र फल यहनि जो हमारा यह बर्ग, इसका छित्र फल और इसके बैकांड बरोण बने बारग के छित्र फल का अनुपात क्या कि इसके बिकाण पर बने बिकाण हमारा यह है तो इस बिकाण से हम एक और वर्ग बना लेते हैं कि आप यह ऐसने कहा है यहां पर आपको दो बर्ग नजर आ रहा होगे एक तुझा हमारा सीधा सीधा पहले का बारे जिसकी भुझा A है और दूसरा बर्ग है जो कि बिकान्ट से बना है उसकी भुजा हम मान लेते हैं कि उसकी भुजा क्या है उसकी भुजा D है ठीके तो पहले तो हम बर्ग का बिकान्ट हमें दिया गया था D बरावर क्या है 12 रूड टू ठीके तो D बारग का बिकान क्या होता है A root 2 बरावर 12 root 2 root 2 काट 2 A बरावर नकलाया 12 मीटर ठीके तो जो हमारा A भोजा वाला बारग है उसका लंबाई निकली है 12 मीटर तो हम बारग के ताचे फल निकाल लेंगे बरावर A square और A है हमारा 12 तो 12 का square होता है 144 मीटर square हो जाएगा ठीके तो जो हमारा सबसे पहले हमने बरग बनाया था जिसकी बोजा A है उसका हमारा चेतफ़ निकला है 144 मीटर square अब दूसरा बिकान है उस बिकान का भी चेतफ़ निकालना है दूसरा जो बरग है जिसका की पहले बरग का भी चेतफ़ बिकान उसकी बोजा है तो हम फिसे निकालेंगे बरग यहाँ पर लेग लेते हैं दूसरे बरग का छेत्रफल बराबाबाग अब उसकी बोजा है डी तो यहाँ होगा डी का square यहाँ है 12 है root 2 का square में 288 मृ can 2 पहला बार्ड था उसका हमारा छिप लाया 144 मीटर इसका वे का जिस गोजा है उसका जो छिप फल भाँ आया 288 मीटर अब उसमें ऑनके 4 दभाल का नुपात क्या है इसमिंव सी probaltro कर पहले इंब आ है उहां पर क्या होगा का फाइले दूसरे बर्ग का छेत्रफल अनुपाते एसको भाग लगा देते हैं दूसरे बर्ग का छेत्रफल पहले बर्ग काया 144 दूसरे बर्ग काया 288 तो एक बार और दो बार कितना आएगा एक बटे दो या इसी को हम ले सकते हैं एक अनुपाते दो ठीक है तो जो हमारा पहले बर्ग है और जो बर्ग बर्ग बना है उनके छेत्रफल में कितना अनुपात निकल के आगया एक अनुपाते दो ठीक है इसमें कुछ नहीं है तिर्फ समझने वाली बात है पहले तो डाइग्राम आपको समझ में आना चाहिए कि कैसा बनेगा इसके बाद इनकी भुजाएं समझ में आना चाहिए जो पहला वाला बारग है उसकी भुजा ए है उससे हमने बेकाण की सावाजता से उसकी भुजा को निकाला तो 12 सेंटी मिटा रहा है तो दूसरा वाला जो की इसके बेकाण पर बना है तो बेकाण ही उसकी क्या है भुजा है यहीं 12 हे रूट्टू। उसकी भुजा ए तो आपके अपने चैनल पीके गुरू जी के साथ नमस्कार कर दो